भारत के अधिकांश शहरों में अस्तमा है अगर आप दिल्ली में हैं, तो ये अकेली ऐसी जगा है जहां हवा दिखाई देती है ये अच्छा है, इतनी जरूरी चीज़ को देख पाना हवा इतनी घनी है कि दिखाई देती है अगर आपको पहले ही कोई समस्या है, तो शहर आपके लिए ठीक नहीं है कम से कम गाउं में जाने का यही समय है ओ, मैं क्या करूँ, मैं नौकरी करता हूँ अगर सुभर शाम सांस की परिशानी हो तो नौकरी का क्या फाइदा? गाउं में पैसा कम मिलेगा, पर सांस अच्छी मिलेगा, ये मेरी राय है कम से कम सांसे आसान होनी चाहिए, कुछ और नहीं तो, है न? इतना सुख तो इनसान को मिल सकता है बस सांस लेना और छोड़ना, कम से कम इतने सुख के सभी हकदार है, है न? पर दुर्भाग्य से सभी बड़े शहरों में यही हो रहा है, सांस लेना मुश्किल है आप देखेंगे, अगर आप ताजी हवा वाली जगा पर रहते हैं, तो आपका आस्थमा 25 से 30 प्रतिशत कम हो जाएगा बाहरी समस्या को दूर करने के बाद, अंदर की समस्या को संभालना संभव हो जाता है मनुश्य के रोग दो तरह के होते हैं संक्रामक रोग और स्थाई बिमारियां हैं संक्रामक रोग शरीर में तब होते हैं, जब एक बाहरी जीव आक्रमन करता है और परेशानी पैदा करता है, जिसे दवा से ठीक करना पड़ता है पर स्थाई बिमारी यानि हमारा शरीर ही समस्या पैदा कर रहा है सिस्टम खुद ही रोग बना रहा है क्योंकि समस्या अंदर पैदा की जा रही है, इसी लिए भीतरी समाधान खोजना बहुत जरूरी है Inner Engineering प्रक्रिया बस इसी के बारे में है कि आप अपने भीतर, बुद्धी और क्षमता के सबसे गहरे आयाम तक पहुँचें जो इस शरीर को पैदा कर सकती है ये सोचना और मानना कि मेरी सभी समस्याएं बाहरी कारणों से हुई है और समाधान भी बाहर हैं ये समस्या को सुलजाने का मुर्खता पूर्ण तरीका है डायबिटीज, उच्छरक्त चाप, भिदय रोग, अस्थमा, एलर्जी, मोटापा, खाने के विकार और ऐसे कई पुराने रोग जो सभी मूल रूप से अंदर से पैदा होते हैं इन सभी चीजों को अंदर से मिटाया जा सकता है अगर हम बस अपने सबसे भीतरी आयाम पर ध्यान के लिए राजी हूँ तो यदि आप दूद छोड़ दें तो आप देखेंगे हमने देखा है कि कई लोगों को सिर्फ दूद या दूद से बनी चीजें खाने से अस्थमा होता है दूद छोड़ने से उनका दमा चला जाता है बहुत से लोगों की कम से कम 50 प्रतिशत समस्या दूद से बनी चीजों से होती है अगर उसे हटा दें तो 50 प्रतिशत ठीक हो जाएगा बाकी 50 प्रतिशत आसानी से संभला जा सकता है दूद और दूद से बनी चीजें लेने से बलगम की समस्याईं ठीक नहीं होती ऐसी चीजों से कफ बहुत बढ़ जाता है ऐसे लोगों को केला, कठहल, पका हुआ चुकंदर नहीं खाना चाहिए आप कच्चा चुकंदर खा सकते हैं, पर पके हुए चुकंदर से बहुत बलगम बनता है एक और चीज जो दैनिक सेवन के लिए बहुत अच्छी है, वो है शेहद शेहद धर्ती का अकेला ऐसा पदार्थ है, जिसकी रासायनिक सनरचना इंसानी खून के बहुत करीब है खास कर उनके लिए जिने जाधा बलगम की समस्या है दोस्तो चाहें वो सद्गुरु की बेस्ट सेलिंग बुक डेथ एन इंसाइड इस्टोरी हो या फिरो जीवन जीने का सही तरीका बताने वाली पुष्टक चाहो और पालो दोस्तो सद्गुरु की ऐसी बेस्ट सेलिंग बुक से लेकर ऐसी हचारों पुष्टके आपको मिलेंगी कुकु एफम पर जिनकी सबसे खास बात यह है कि आप इन पुष्टकों को हिंदी, इंग्लीश, मराठी और गुज्राती जैसी अपने लोकल लेंग्वेज में कहें भी कभी भी सुन सकते हैं चाहें आप सुबह योगा कर रहे हो रास्ते में हो या फिर आराम फर्मा रहे हो दोस्तो इतना सब कुछ आपको मिलता है कुकू एफम की तरफ से दिन के सिर्फ एक रुपे से भी कमदाम पर साथ में अगर आप माई गयाना लेकर सबस्क्राइबर हैं तो दिखाए गए कूपन कोड की मदद से आप नव वर्ष के पावन अफसर पर पा सकते हैं पूरे 50% का डिसकाउंट तो अगर आप चाहते हैं कि यह नया साल 2022 आपके लिए एक नया बदराव लेकर आए तो अभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में दीगे लिंक पर जाएं और डाउनलोड करें पूरी तरह से मेड इन इंडिया एप कुकु एफम सुने कभी भी कहीं भी ध्यान रखें यह ओफर सिर्फ एक जन्वरी 2022 के लिए हैं